Asalam O walikum, Wellcome TO RSG Guider. मैं हूं आपकी टीचर माहीन मदद अली और आज हम देखेंगे फिल्मोरा का इंटरफेस। So let's go.
अब हम देखते हैं कि हम फिल्मोरा को डाउनलोड कहाँ से करेंगे। हम जाएंगे गूगल पे, यहाँ पर लिखेंगे फिल्मोरा और इसकी जो फर्स्ट वेबसाइट है इस पे हम कर देंगे क्लिक और यहाँ पर जो है आप फ्री डाउनलोड इसको कर सकते हैं। मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है तो अब मैं इसको करती हूँ ओपन। और फिल्मोरा ओपन करने के बाद कुछ यूँ इंटरफेस जो है वो मेरे पास शो होता है। सबसे पहले जो मेरे पास आता है वो आता है एस्पेक्ट रेशियो। एस्पेक्ट रेशियो पे जब हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास आएंगे पाँच छः options, wide screen, Instagram, portrait, standard, एक दो और है इसके अंदर। सिक्सटीन रेशियो नाइन जो है वो वाइड स्क्रीन होता है जो मैं यूज़ करती हूँ और मैं भी ये प्रेफर करती हूँ कि आप भी ये यूज़ करें। अगर आप इंस्टाग्राम की रील्स के लिए बना रहे हैं तो वन रेशियो वन पर बनाएंगे। पोर्ट्रेट जो आपके मोबाइल की जो स्क्रीन के हिसाब से बनाते हैं तो वो होता है नाइन रेशियो सिक्सटीन। स्टैंडर्ड पर बनाना है तो फोर रेशियो थ्री, सिनेमा होता है, वर्टिकल होता है, तो ये वो जो है आपके पास यहाँ पर शो हो रहा होता है। I prefer कि आप वाइट स्क्रीन पे रखें। इसके आगे आते हैं तो आता है हमारे पास ओपन प्रोजेक्ट। ओपन प्रोजेक्ट पे क्लिक करते हैं तो आपने लास्ट जिस प्रोजेक्ट पे काम किया होता है वो आपके पास यहाँ पर शो होता है और आप अगेन उस प्रोजेक्ट को ओपन करके दोबारा जो है वो वर्क कर सकते हैं। नीचे आते हैं न्यू प्रोजेक्ट पे जब वर्क करते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। फिर हम यहाँ नीचे आते हैं तो हमारे पास आता है ऑटो रीफ्रेम। जब आपको अपनी फ्रेम्स के ऊपर काम करना होता है तो आप वो यहाँ से करते हैं। ऑटो बीट सिंक्रोनाइज, जब आपको अपनी ऑडियो पे काम करना होता है तो आप यहाँ से करते हैं। स्क्रीन रिकॉर्डर, जब आपको अपनी स्क्रीन को रिकॉर्ड करना होता है तो आप यहाँ से करते हैं। ए आई पोर्ट्रेट, जो आपके पास फिल्टर्स, अफेक्ट्स, ये सब चीज़ें होती है वो आपको यहाँ से मिलती है। ये सब चीज़ें जो है हम जो इसका फाइनल इंटरफेस आता है, इन सब चीज़ न्यू प्रोजेक्ट का जो इंटरफेस हमारे पास आता है उन सब में भी हमारे पास ये सारी चीज़ें शो होती है। तो हम फ़िलहाल जो इस पे वर्क नहीं करेंगे यहाँ पर। इसके बाद नीचे आते हैं तो आपके पास आता है सर्च का ऑप्शन। अगर आपको कोई अपनी प्रीवियस फाइल को सर्च करना होता है, यहाँ पर आपके पास जितने भी आपने प्रोजेक्ट पे काम किया होगा वो आपके पास यहाँ पर शो होगा। यहाँ पर आता है create project, instant mode, creator academy, इसको अभी आप फ़िलहाल छोड़ दें। सिंपली आपने यहाँ पर करना है न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ यूँ इंटरफेस जो है वो ओपन हो जाता है और ये बिल्कुल इंटरफेस उसी की तरह है जैसे हमारे पास प्रीमियर था। Timeline, project window, source window, ये सब चीज़ें हमारे पास जैसी प्रीमियर में थी वो यहाँ पर भी आती है। बट फिल्मोरा की बहुत अच्छी चीज़ ये होती है कि आपको यहाँ पर सैम्पल वीडियोस मिलती है। वो लोग जिनके पास जो है वो वीडियोस नहीं होती या उनको कैप्चर करने में थोड़ी मुश्किल होती है तो वो यहाँ से ले सकते हैं। प्रीमियर में आपके पास जो है वो सैम्पल वीडियोस नहीं होती थी तो हमें गूगल में से जाकर जो है उसको डाउनलोड करना पड़ता था एच डी फोर के के हिसाब से। बट यहाँ पर आपको सब जो है जितनी भी सैम्पल वीडियोज़ है वो आपको सब यहाँ पर मिल जाएगी। सबसे पहले मैं आपको इस एरिया का बारे में बताती हूँ। तो यहाँ पर जो है वो मीडिया के अंदर आपके पास सिनेमैटिक, हर टाइप की जो है वो ऑडियो होती है, वीडियोस होती है और अफेक्ट्स होते हैं, ट्रांजिशन होते हैं, या आपका जो है वो मीडिया होता है, कितनी पिक्सल्स की चाहिए आपको, डाउनलोड कितनी है, कितनी आपने जो अपने पास रखी हुई है, वो सब चीज़ें जो है आपके पास आ रही होती है। फोर के होती है, कुछ एच डी होती है, कुछ सेवन ट्वेंटी पी होती है। यहाँ पर आते हैं तो आपके पास आता है ऑडियो। ऑडियो भी आपको बहुत अमेजिंग मिलती है, ये कॉपीराइट नहीं होती तो आप इसको अपने यूट्यूब के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पर कि ये जो हमारे पास फ़ोटोज़ में भी जो है वो हमें मिलती है, अगर हमें फ़ोटोज़ के ऊपर जो है वो वर्क करना होता है तो आपके पास यहाँ पर फुल फोर के की जो पिक्चर्स होती है वो आपके पास यहाँ पर आ रही होती है। अब हम आते हैं टाइटल्स के ऊपर। तो टाइटल्स भी जो है वो हमारे पास बने बनाए हुए मिलते हैं। जिस तरीके से आपको जो है वो After Effects और इन सब से जो है वो टाइटल्स बनाने पड़ते हैं, वो आपको यहाँ पर नहीं बनाने पड़ते फिल्मोरा के अंदर। आपको जो है वो सब्सक्राइब अगर आपको अपने यूट्यूब के लिए लगाना है तो आप यहाँ से लगा सकते हैं, और अगर स्टार्टिंग का चल चलाना होता है अपनी जो यूट्यूब के चैनल्स पर होता है या किसी भी तरीके की जो आपको टाइटलिंग चलानी होती है वो आप यहाँ से ला सकते हैं। और इसके अंदर भी आपके पास आर्ट टाइप की होती है और सोशल मीडिया के लिए होती है, सबटाइटल्स के लिए होती है, और एंड स्क्रीन जो हम वीडियो एंड हो जाती है तो उसके लिए होती है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल रही होती है। उसके बाद जब आप ट्रांजिशंस पे आते हैं तो आपके पास यहाँ पर बहुत मज़े की जो है वो ट्रांजिशंस आपके पास आ रही होती है और ग्लिच आ रही होती है, zoom in, zoom out, dissolve, fade, वो सारी चीज़ें आपके पास यहाँ पर शो हो रही होती है। और आपको जो है वो इधर से आप इसका प्रीव्यू भी मिल जाता है। तो ये बहुत अमेजिंग होती है, जब आपकी क्लिप्स के ऊपर रखती है तो आपकी क्लिप्स जो है वो बहुत अच्छी लगती है। उसके बाद आता है अफेक्ट्स। अफेक्ट्स के अंदर जो है वो आपके पास और जो है वो अफेक्ट्स आ रहे होते हैं, वो ट्रांजिशंस होती है या आप बीच में लगाते हैं, जैसे आपके पास आता है ये स्टार्स वाली आ रही है और ए आई पोर्ट्रेट जो हमने देखा था अभी वो सब आ रही होती है यहाँ पर, जो आपको अपनी अगर बॉडी अफेक्ट्स जो होते हैं वो हम यहाँ पर लगा सकते हैं। उसके बाद जो है वो यहाँ पर आता है एलिमेंट्स। यहाँ पर जो है वो आपके पास स्क्रीन की ये जो आता है वो आ रही होती है और यूट्यूब का आ रहा होता है, सब्सक्राइब बटन्स का आ रहा होता है। तो ये सब चीज़ें जब आप यहाँ पर सर्च करेंगे तो आपको खुद ही खुद समझ में आएगी कि ये आप किस जगह पर आपको क्या-क्या चीज़ें मिलेगी। हम अपनी आने वाली क्लासेस में जब हम एडिट करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा कि हम किस तरीके से जो अप्लाई करते हैं। फिल्मोरा की अच्छी बात है, हमें ख़ुद बनाना नहीं पड़ता। यहाँ पर आपको बनी बनाई हुई जो है वो लाइक बटन्स मिलते हैं, सब्सक्राइब बटन्स मिलते हैं, तो ये बहुत ईजी होता है। जब मैं प्रीमियर की क्लासेस दे रही थी तो उसके अंदर तो मैंने हर चीज़ प्रीमियर से एडिट कर दी, खुद जो है वो मैंने सब्सक्राइब का बटन को After Effects से बनाया था और ये सब चीज़ें लगाई थी। लेकिन अब मैं फिल्मोरा की क्लासेस दे रही हूँ तो मैं हर चीज़ जो है वो फिल्मोरा की यूज़ करूँगी। और क्रोमा कट अभी आपने देखा होगा कि किस तरीके से करना है, वो भी मैं आपको अपनी आने वाली क्लासेस में दूँगी। और किस तरीके से मैं ऑडियो को सिंक्रोनाइज़ करूँगी, किस तरीके से एडिट करूँगी, कट करूँगी, सारी चीज़ें मैं आपको फिल्मोरा से ही बताऊँगी। थंबनेल भी मैं अपनी जो है वो फिल्मोरा की ही एडिट करी हुई लगाऊंगी और हर चीज़ जो भी मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी वो सब जो है वो फिल्मोरा का ही होगा। उसके बाद आता है यहाँ पे आप, आपके पास स्प्लिट स्क्रीन। यहाँ पर जब हम जो है वो स्क्रीन्स का जो लगा रहे होते हैं, कई बार जो हम स्लाइड शोज यूज़ कर रहे होते हैं तो वो यहाँ पर हमारे पास शो होती है। लाइक अगर ये होता है तो हमें अगर तीन वीडियोस या तीन जो इमेजेस हम यूज़ करते हैं वो आपके पास यहाँ पर आ रही होती है। इसी तरीके से हमारे पास बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर होती है। और जब आप इस जगह पर देखेंगे इसके मीडिया को, इसकी वीडियोस को, इसकी पिक्चर्स को, तो आपको बहुत अच्छी लगेगी और जब आप उस पर एडिट करेंगे तो वो और ज़्यादा अच्छी लगेगी। उसके बाद यहाँ पर फाइल में अगर आपको इंपोर्ट करना है, कोई मीडिया को रिकॉर्ड करना है, मीडिया को स्क्रीन का जब आप मीडिया को रिकॉर्ड करते हैं वो आता है, प्रोजेक्ट की सेटिंग करनी है, यहाँ पे कीबोर्ड के जो शॉर्ट की होते हैं वो यहाँ पर आपके पास आ जाएंगे, तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि जो जूम इन जूम आउट किस तरीके से करना है अपनी टाइमलाइन को। यहाँ पर एडिट में जब आप करेंगे तब आएगा, टूल्स आएंगे, व्यूज़ आएगा, ये सब चीज़ें आएगी। अभी फ़िलहाल ये अनेबल है क्योंकि अभी जो मैंने है किसी क्लिप को जो है वो अभी मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं किया है अपनी टाइमलाइन के अंदर। यहाँ पर हम आते हैं तो हमारे पास आती है टाइमलाइन। टाइमलाइन में जो है हम ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो इजीली जो है वो यहाँ पर लग जाएगा। अच्छा, जब आप अपने कोई मीडिया को यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो वही ऑप्शन जो हमने प्रीमियर के अंदर भी देखा होगा वो आपके पास यहाँ पर भी आएगा कि आपकी जो रेजोल्यूशन फ्रेम रेट है वो पहले वाली ही रखनी है कि आपको चेंज करनी है। तो प्रोजेक्ट की जो सेटिंग है हम उसको ही रखेंगे nine twenty by ten eighty, तो ये जो है जो आपकी रेजोल्यूशन होगी वही रहेगी। उसके बाद इसी तरीके से आप टाइमलाइंस के ऊपर ला सकते हैं अपनी वीडियो को ड्रैग एंड ड्रॉप करके। यहाँ पर आप जितनी भी वीडियो को लाएंगे उसमें जो है इसके ट्रैक्स बढ़ते जाएंगे, जितनी ऑडियो लाएंगे उसके नीचे के ट्रैक्स बढ़ते जाएंगे। यहाँ पर आते हैं हमारे पास तो कुछ टूल्स आते हैं। यहाँ पर जब हमें कट करना होता है, डिलीट करना होता है, अंडू करना होता है और ये सारी चीज़ें मैं आपको आहिस्ता आहिस्ता समझाती रहूँगी। यहाँ आते हैं हमारे पास जिसको हम प्रोजेक्ट विंडो कहते हैं। तो प्रोजेक्ट विंडो में हम यहाँ पर जो है वो मार्क इन मार्क आउट कर सकते हैं। अगर आपको मार्क इन मार्क आउट करना है, जैसे मैं इसको करती हूँ मार्क इन यहाँ से करा और यहाँ पर आके कर दिया मैंने मार्क आउट। जिस तरीके से हम प्रोजेक्ट विंडो में करते हैं उसी तरीके से हम करेंगे। यहाँ पर हमारे पास जो है वो इसको मैं अंडू कर देती हूँ अभी।
कंट्रोल जेड करेंगे तो वही अंडू हो जाएगा। यहाँ पर आपको कितनी स्क्रीन रखनी है तो फुल स्क्रीन रखनी है, प्ले पॉज वन फ्रेम पीछे लेके जाना है, वन फ्रेम आगे लेके जाना है, टाइमलाइन को कितना बढ़ाना है, कितना जो है वो छोटा करना है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ से करेंगे। अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड करना है, म्यूज़िक जो है वो ऑडियो मिक्सर जो होता है ऑडियो को अपनी सेट करना है तो आप यहाँ से करेंगे। यहाँ पर जो है वो आपके पास आपको अगर स्नैप लेना होता है तो यहाँ पर आता है, फुल स्क्रीन में चलाना होता है तो यहाँ पर आ जाता है आपके पास। जब आप अपनी क्लिप के ऊपर राइट क्लिक करेंगे तो जिस तरीके से आपके पास प्रीमियर में आता था सब चीज़ें वो आपके पास यहाँ पर भी आएगी। कलर करेक्शन करनी है, कलर मैच व्हील जो हम यूज़ करते थे वो करना है, कोई अफेक्ट को कॉपी करना है, डिलीट करना है, एनिमेशन ऐड करनी है, रिपल डिलीट, आप शिफ्ट डिलीट करेंगे तो रिपल डिलीट हो जाएगा। स्प्लिट, जब भी आपको स्पीड को जो है वो सेट करना होता है, स्लो मोशन अप्लाई करना होता है, फास्ट मोशन अप्लाई करना होता है, वो आप यहाँ से करेंगे। एक्सपोर्ट करना होता है, इंपोर्ट करना होता है, तो वो सब चीज़ें, तमाम चीज़ें जो आप प्रीमियर के अंदर करते थे वो आप यहाँ भी कर सकते हैं और वो बहुत ईजीली यहाँ पर अप्लाई हो जाती है।
तो I hope आपको मेरी आज की क्लास समझ में आई होगी किस तरीके से फिल्मोरा को डाउनलोड करना है, कहाँ से हमें सैंपल वीडियोस मिलेगी, सैंपल ऑडियोज़ मिलेगी, ये सब चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।